दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे YouTube creator awards के बारे में और जानेंगे कि अगर आपके चैनल पर 100K यानी कि 1 लाख सब्सक्राइबर्स का टारगेट कंप्लीट हो चुका है तो आप कैसे silver play button award के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि आप सभी जानते होंगे कि YouTube 1 लाख सब्सक्राइबर पूरे होने पर silver play button award देता है और 10 लाख सब्सक्राइबर पूरे होने पर गोल्ड प्ले बटन गिफ्ट करता है। इसी तरह से आपके चैनल पर अगर 1 करोड़ सब्सक्राइबर्स कंप्लीट हो जाते हैं तो YouTube की तरफ से आपको डायमंड प्ले बटन अवार्ड दिया जाता है। लेकिन दोस्तों, अवार्ड रिसीव करने का एक प्रोसेस होता है जिसमें आपको पहले अप्लाई करना होता है। अगर आपके चैनल पर इस तरह से बैनर शो होता है तो इस बैनर में आपको इस तरह से एक रिडीम कोड मिलेगा जिसे आपको कॉपी करके आगे की प्रोसेस में क्लेम करना होगा, तभी आपको अवार्ड भेजा जाएगा। और दोस्तों, अगर आपके चैनल पर कोई भी क्रिएटर अवार्ड्स क्राइटेरिया कंप्लीट हो चुका है और आपके चैनल पर इस तरह से बैनर नहीं आया है तो आपको क्या करना है, कैसे आपको YouTube award के लिए अप्लाई करना है, ये भी हम इस वीडियो में आगे जानेंगे। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रमेश सिंह और स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से RMS live learning में। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, अगर आपने अपने चैनल पर क्रिएटर अवार्ड्स क्राइटेरिया कंप्लीट कर लिया है तो इस तरह से आपको बैनर शो होगा जिसमें इस तरह से एक कोड होगा। इस कोड को आपको सबसे पहले कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद यहाँ पर आप क्लेम अवार्ड का ये ऑप्शन देख सकते हैं, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे इस तरह से नेक्स्ट इंटरफेस ओपन होगा। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले एंटर your redemption code के इस बॉक्स में कॉपी किया हुआ कोड पेस्ट करना है। इसके बाद I am not a robot के इस टिक बॉक्स पर टिक करके इस कैप्चा को सॉल्व करना है और इस टिक बॉक्स पर टिक करके टर्म्स एंड कंडीशंस को एग्री करना है और कंटिन्यू के बटन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद जो नेक्स्ट इंटरफेस ओपन होगा, यहाँ पर आपके चैनल का नाम दिया होगा, आपको जस्ट इसके नीचे कंटिन्यू के बटन पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे इस तरह से नेक्स्ट इंटरफेस में एक फॉर्म ओपन होगा जिसमें आपको अपने घर का एड्रेस एंटर करना है। यहाँ पर आपको सबसे ऊपर अपनी कंट्री सेलेक्ट करनी है। इसके बाद आपको अपना नाम एंटर करना है। इसके बाद कंपनी का ऑप्शन है तो इसे आप ब्लैंक छोड़ सकते हैं। एड्रेस में आपको अपने घर का पूरा एड्रेस एंटर करना है। सिटी में आपको अपनी सिटी का नाम लिखना है। इसी तरह से स्टेट डालने के बाद पिन कोड डालना है और अपना फ़ोन नंबर एंटर करना है। इसके बाद यहाँ पर बॉटम साइड में आपको अपना पैन कार्ड नंबर या फिर आधार कार्ड नंबर एंटर करना है। दोनों में से आप अपना कोई भी आईडी नंबर एंटर कर सकते हैं, लेकिन वही आईडी डालें जो आपके पास अवेलेबल हो, क्योंकि अवार्ड डिलीवरी के समय आपसे ये आईडी चेक करने के लिए पूछा जा सकता है। सभी डिटेल सही से भरने के बाद अब आपको बॉटम साइड में कंटिन्यू के बटन पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे इस तरह से नेक्स्ट इंटरफेस में आपकी सबमिट की गई सारी इन्फॉर्मेशन आ जाएगी। तो दोस्तों, यहाँ पर अगर आपको इसे एडिट करना है, कुछ चेंज करना है तो आप बॉटम साइड में एडिट my information के ऑप्शन पर क्लिक करके कुछ भी करेक्शन कर सकते हैं। अदरवाइज यहाँ पर कंफर्म my order के इस ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे इस तरह से आपका ऑर्डर सबमिट हो जाएगा और 1 से 2 हफ्तों के अंदर आपके दिए गए एड्रेस पर प्ले बटन पहुंच जाएगा।
अब अगर मान लीजिए कि आपके YouTube channel के डैशबोर्ड पर बैनर नहीं आता है तो आपको YouTube application open करनी है और टॉप राइट कॉर्नर पर अपने प्रोफाइल आइकन पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर बॉटम साइड में आना है और यहाँ पर आप ये ऑप्शन देख सकते हैं हेल्प एंड फीडबैक, तो आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे इस तरह से आपके सामने इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर आपको चैनल एंड वीडियो फीचर्स के इस ऑप्शन को सेलेक्ट करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको अपना फर्स्ट नेम और लास्ट नेम एंटर करना है। इसके बाद थोड़ा सा नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पर आपकी ईमेल आईडी शो होगी, तो इसके जस्ट नीचे आपको अपने चैनल का URL enter करना है। इसके बाद यहाँ पर आप how can we help you का ये बॉक्स देख सकते हैं, तो इसमें आपको रिडीम कोड रिसीव ना होने के बारे में डिस्क्राइब करना है। यहाँ पर जो मैटर आपको लिखना है वो आप इस पॉपअप में देख सकते हैं। सेम ऐसे ही आपको यहाँ पर इस बॉक्स में लिखना है। इशू डिस्क्राइब करने के बाद अब आपको बॉटम साइड में इन दोनों ही ऑप्शंस में नो को सेलेक्ट करना है और फाइनली टॉप राइट कॉर्नर पर इस एरो पर क्लिक करके अपना फीडबैक सेंड कर देना है। इसके बाद दोस्तों 1 से 2 दिनों के बाद आपको इसका रिप्लाई मिल जाएगा और आपके चैनल पर रिडीम कोड का बैनर भी आ जाएगा, जिसको आप क्लेम करके अपने प्ले बटन अवार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड जय हिंद।